हम खड़े हैं दुहाई डिपो पर और ये नमो भारत का हब है और इसी को हम आसान भाषा में वर्कशॉप भी कह सकते हैं, जहाँ पे नमो भारत का रख रखाव किया जा सकता है। और यहाँ पे मैं ये जो आपको नमो भारत खड़ी हुई नज़र आ रही है, ये रिज़र्व खड़ी है। इसके अलावा और भी आठ दस नमो भारत हैं जो ऑलरेडी रिज़र्व खड़ी हुई हैं, क्योंकि ये डिपो है। उसी के साथ मैं बता देती हूँ कि यहाँ से लोकल मेट्रो भी आपको मिलने वाली है, जो कि सीधा जाएंगी सराय काले खां की ओर। सामने आपको नज़र आ रहा है डिजिटल प्लेटफॉर्म। उसी के साथ हमारी बहुत ही प्यारी नमो भारत आ चुकी है। ये इसका सामने का फेस था और इस पे तिरंगा लगा हुआ बहुत ही प्यारा लग रहा है, जिससे कि हमारी नमो भारत की और शान बढ़ जाती है। उसी के साथ हम आगे बढ़ते हुए जाते हैं और मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि ये जो डिपो है उसी के साथ बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एरिया जुड़ा हुआ है, जिसको हम आसान भाषा में औद्योगिक क्षेत्र भी कहते हैं। उसी के साथ हम एक और बात भी मैं बताती हूँ कि ये जो रूट है उसके साथ में ईस्टर्न पेरिफेरियल एक्सप्रेसवे जुड़ा हुआ है, जो कि दिल्ली की चारों ओर चक्कर काटता है। हम अंदर एंट्री कर चुके हैं और कुछ अलग ही फील है इस नमो भारत में एंट्री करने के बाद। मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें टोटल छः कोच हैं इस टाइम पे प्रेजेंट में। आने वाले समय में और भी तीन कोच ऐड हो सकते हैं, क्योंकि अभी कुछ ही कम रश है, ज़्यादा रश नहीं है। जो हमारा फर्स्ट कोच है वो प्रीमियम कोच है, सेकंड कोच है वो लेडीज़ के लिए रिजर्व कोच है, उसके बाद चार जो कोच हैं वो स्टैंडर्ड कोच हैं, मतलब कि आम जनता उसमें सफ़र कर सकती है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। उसी के साथ मैं आपको एक बात और बताती हूँ कि यहाँ पे ये जो स्क्रीन नज़र आ रही है, यहाँ पे आपको एक साइड में हिंदी में लिखा हुआ नज़र आने वाला है और दूसरी साइड में जो आपको नज़र आएगा वो उसमें प्रॉपर इंग्लिश में लिखा रहेगा। बाकी हालांकि इसमें सिस्टम भी चलता रहता है जो कि आपको समय समय पर आपको अवगत कराता रहता है। उसी के साथ आप अंदर की ओर देखें, अभी हालांकि इतनी ज़्यादा पब्लिक नहीं है क्योंकि काफ़ी लोगों को तो पता ही नहीं है कि यहाँ पे नमो भारत सार्वजनिक हो चुकी है। और इसका ट्रायल चल रहा था पिछले छः महीनों से, छः महीनों से इसका ट्रायल ही चल रहा था। अभी हाल ही में ये सार्वजनिक हुई है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है, 20 अक्टूबर 2023 में ये सार्वजनिक हुई है। और यहाँ पे हम क्रॉस कर चुके हैं। ये जो आपको ट्रेन दिखाई दे रही है ये पुरानी दिल्ली की ओर जा रही है। और इसमें जो स्पीड की भी मैं बात करती हूँ, हालांकि ये हमारी मेट्रो यहाँ पे रुकने वाली है, इसीलिए इसकी स्पीड थोड़ी कम होती जा रही है, क्योंकि रुकने के लिए तो जाहिर सी बात है वैसे ये 180 किलोमीटर के स्पीड से दौड़ सकती है। और यहाँ पे आपको सॉकेट भी नज़र आ रहे होंगे ताकि उससे आप लैपटॉप वगैरह या फिर फ़ोन वगैरह चार्जिंग भी कर सकते हैं।
और भी काफ़ी चीज़ें हैं इसके साथ, एडिशनल फीचर हैं जो कि मेट्रो में नहीं है। आपको यहाँ पे सीट काफ़ी बड़े पैमाने में नज़र आ रही होगी और ऊपर में आपको ये हैंडल पकड़ने में काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट है और इसमें जो दूरी है वो बहुत ही मतलब एक एक फीट की है यहाँ पे जो दूरी है का आ, मतलब काफ़ी लोग खड़े हो सकते हैं। और ये जो सीट्स हैं ये इसलिए दी गई हैं इस टाइप की, जैसे कि कुछ लेडीज़ के पास छोटे बच्चे होते हैं तो वो उस वाली सीट में ज़्यादा कंफर्ट नहीं हो पाती हैं, तो यहाँ पे आराम से बैठ सकती हैं, या फिर कोई आ, किसी के बॉडी हैवी है तो वो भी आराम से यहाँ पे बैठ सकता है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और यहाँ पे आग बुझाने वाला सिलेंडर भी लगा हुआ है और मतलब बाई चांस भगवान ना करे, खुदा ना खास्ता अगर कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो इसका हम यूज़ कर सके आसानी से, ताकि इससे पब्लिक को कोई दिक्कत ना हो। वैसे तो ये फुल्ली इलेक्ट्रिक है और फुल्ली इलेक्ट्रिक में थोड़ा रिस्क तो रहता है, लेकिन हाँ बहुत ही सेफ़ है। और ये जो आपको यहाँ पे भी आपको सॉकेट नज़र आ रहे हैं, यहाँ पे लैपटॉप वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसी के साथ स्क्रीन भी नज़र आ रही होंगी, यहाँ पे भी आपको अपडेट मिलता रहता है कि आपका कौन सा स्टेशन आ रहा है, अगला कौन सा है, और यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लिखा रहेगा। और कुछ इस तरीके से आपको बाहर भी, बाहर से नमो भारत नज़र आ रही है। यहाँ पे मतलब ज़्यादातर जो सेफ्टी के मामले में मैं बात करूँ तो डबल डोर है, एक तो स्टेशन की डोर रहती है और एक नमो भारत की। ये दिल्ली मेट्रो में भी है, लेकिन यहाँ पे तो मोस्टली स्टेशन पे मिलेगा ही। उसी के साथ कुछ लोग और भी आए हुए हैं तो वो भी थोड़ा इंजॉयमेंट कर रहे हैं। फिलहाल ब्रदर भी हैं मेरे सामने। और इसमें 1700 लोग एक साथ सफ़र कर सकते हैं। मैं ये भी बता देती हूँ कि आने वाले 10 सालों में ये एक लाख गाड़ियों को रिप्लेस करने वाली है, क्योंकि पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है गाड़ियों की वजह से, और गाड़ियाँ कम चलेंगी तो मेट्रो से लोग ज़्यादा सफ़र करेंगे तो पॉल्यूशन में तो ज़ाहिर सी बात है इजाफा होगा। और उसी के साथ हम बाहर की ओर एग्ज़िट कर रहे हैं। एग्ज़िट करते हैं आपको कुछ स्टेशन का मैं आउटर व्यू दिखाने वाली हूँ। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इतनी बेसिक चीज़ें क्यों बता रही हूँ, ये सब चीज़ें मैं बेसिक चीज़ें इसलिए ज़्यादा बताना चाह रही हूँ कि आज भी इंडिया में 70% अनएजुकेटेड लोग हैं और काफ़ी ऐसे लोग हैं जिन्होंने अभी मेट्रो में सफ़र नहीं किया है, काफ़ी ऐसे लोग हैं। और उसी के साथ ये भी है कि अगर मेट्रो तो खैर नमो भारत तो अभी आई है, अभी अभी 20 अक्टूबर को ही आई है, तो जाहिर सी बात है का, काफ़ी क्या लोगों ने सफ़र किया ही नहीं है। अभी हम मेट्रो से लिफ्ट से बाहर की ओर आ चुके हैं और उसी के साथ मैं आपको दिखाती हूँ गुलधर का पार्किंग और आउटर व्यू भी दिखाती हूँ। यहाँ पे ये जो पार्किंग है, कार पार्किंग है, यहाँ पे आप रिजर्व पार्किंग भी ले सकते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग जैसे मेरठ से दूर से आने वाले हैं वो यहाँ पे अपनी गाड़ी पार्क कर सकते हैं रिजर्व में। बहुत ही कम आप उसको यहाँ पे आपको पे करना होगा, उसके बाद आप शाम को आके अपना ऑफिस ऑफिस निपटाने के बाद आराम से आप घर की ओर जा सकते हैं अपनी ही गाड़ी से। तो कोई ऐसे प्रॉब्लम वाली बात नहीं होने वाली है। और ये कुछ इस टाइप सा से आपको डिज़ाइन नज़र आ रहा है स्टेशन का। तो देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। बने रहिए हमारे साथ और भी वीडियो।